नमस्कार, आज हम बात करेंगे पंचकर्म में एक टेक्निक के बारे में जिसको लेके बहुत ज़्यादा Confusion है और कई बार लोग इस Confusion के कारण सही प्रोसीजर ना करके अपने शरीर का सत्यानाश भी कर लेते हैं। उसका नाम है वमन कर्म। जी हाँ, वमन कर्म। आयुर्वेद में पंचकर्म बोला गया है। पंचकर्म मतलब पांच ऐसे तरीके जिससे शरीर की सफाई की जाती है। कब की जाती है? जब बीमारियां बहुत ज़्यादा बढ़ गई हैं, दवाई से आराम नहीं मिल रहा, डाइट से आराम नहीं मिल रहा, लाइफस्टाइल वो सब चेंज करके कुछ भी फ़ायदा नहीं हो रहा है, तो और बीमारियों की शुरुआत में अगर आपका शरीर स्ट्रांग है तो आयुर्वेद में पहले शरीर की सफाई करने बोली है, जिसे कि आयुर्वेद में पंचकर्म बोलते हैं। अभी पंचकर्म पांच टाइप के होते हैं, वमन, विरेचन, बस्ती, नस्य और रक्तमोक्षण, ऐसे उनके नाम हैं। तो ये जो वमन चिकित्सा होती है इसमें उल्टी करा करा के या ऊपर की तरफ से शरीर के दोषों को निकाला जाता है। तो बहुत सारे लोग कंफ्यूज होते हैं, जैसे कि अभी नरेश जी का हमने कुछ दिन पहले वीडियो डाला था, एकदम पतला सा शरीर था, उनको हमने वमन कराया था। या अभी दो दिन पहले हमने एक 56 ईयर के एक सीए हैं, उनको वमन कराया, एक बाल्टी भर के वमन करने के बाद भी उनका कफ निकल रहा था। ठीक, तो जब हम ऐसे किसी को पूछते हैं कि भाई ये पेशेंट को हमने वमन किया और आराम हो गया, तो बहुत सारे लोगों को ऐसे Confusion होता है, अच्छा वमन मतलब वो पानी पी के आपने उल्टी करवा दी और ठीक हो गए। जी नहीं, वमन और पानी पी के उल्टी करना ये दोनों चीज़ें एकदम अलग हैं। इनमें क्या अंतर है जानेंगे इस वीडियो में। नमस्कार, स्वागत है आप सभी का mishraveda में और आज का टॉपिक है वमन वर्सेस पानी पी के उल्टी करना। अब देखने में ये दोनों चीज़ें एक जैसी ही लगती है कि ठीक है, वमन में भी आप औषधि पिला रहे हो और पेशेंट को उल्टी कर करके सफाई कर रहे हैं, और नॉर्मल लोग भी घर पे पानी पी के या कोई अन्य पैथीज में भी पानी पी के ऐसे गले में उंगली डाल के उल्टी कर देते हैं। तो ये दोनों सेम ही तो हुआ, तो उसके लिए इतनी सारी मेहनत क्यों? इतनी सारी मेहनत मतलब वमन के खर्चे पंद्रह बीस पच्चीस हज़ार रुपये तक भी होते हैं, ठीक। फिर उसमें आपको पाँच दिन घी पिलाना पड़ता है, फिर एक दिन मालिश करते हैं, मालिश के पहले आपकी बॉडी को तैयार करते हैं और फिर जाके वमन करते हैं। वमन के बाद फिर पाँच दिन आपको स्ट्रिक्ट डाइट फॉलो करनी पड़ती है, मूंग का पानी, चावल का पानी, ये सब नॉर्मल पानी पी के उसमें होता नहीं, ठीक। इसलिए ये दोनों चीज़ें अलग है। ये दोनों चीज़ें करने में दिखने में तो एक जैसी होगी, पर इनके इफ़ेक्ट और इनकी जो रिजल्ट्स है वो बहुत ज़्यादा अलग होते हैं। जैसे कि मैं वमन के बारे में बात करूं, सबसे पहले वमन किसे करना चाहिए, मतलब आयुर्वेद की औषधि पिला के जो उल्टी करके जो दोषों को निकालते हैं उसे वमन बोलते हैं, ठीक। अब ये जो वमन है, ये वमन किसे करना चाहिए, तो इसके लिए 45 से ज़्यादा कैटेगरीज दी है, मतलब कंडीशन बताई है कि ये ये तकलीफ है, ये ये कंडीशन है तो ही वमन करना चाहिए। खास करके अगर आपको ये जो चेस्ट है, चेस्ट के ऊपर का, आपके सीने के ऊपर का जो एरिया होता है वो कफ का एरिया होता है, ठीक। तो सीने के ऊपर के या फिर चेस्ट के ऊपर के जितने भी रोग आपको याद आते हैं और अगर उसमें कफ और पित्त डोमिनेंट है तो वमन करने बोला है, ठीक। ऐसे ही 45 अलग अलग कंडीशन बोली है जिसमें बिल्कुल भी वमन करने के लिए मना है।
मतलब उन्होंने बोला है कि गलती से भी ऐसे रोगियों को वमन मत करवाना, वरना उनके शरीर का सत्यानाश हो सकता है या उनकी वाट लग सकती है। पहली बात, किन कंडीशंस में करने के लिए बोला है वो जान लेते हैं। कुछ उन्होंने लिस्ट दी है, जैसे कि सीने के ऊपर अगर आपको कफ की बीमारियां हैं, श्वास की बीमारियां हैं, एसिडिटी की समस्या लंबे समय से है, ठीक है, सिर दर्द होता है, सिर भारी होता है, बार बार साइनस होता है, गले में कफ होता है, थायराइड की तकलीफ़ आपको होती है और बॉडी में कहीं भी ब्लॉकेजेस की तकलीफ़ अगर बार बार आपको होती है, आलस्य बहुत आता है, भूख नहीं लगती, बहुत ज़्यादा नींद आती रहती है, काम करने का मन नहीं करता, ऐसे करके डिप्रेशन जैसी बीमारियां हैं, कुछ चीज़ें क्लिक नहीं होती, हमेशा आलसी जैसे बैठे रहते हैं, तो ऐसे करके बहुत सारी 45 लंबी लिस्ट उन्होंने दी है। अगर आप चाहेंगे तो वो 45 कंडीशन क्या है उस पर भी वीडियो हम लाएंगे, आप कमेंट करके बता सकते हैं कि आपको उस पर वीडियो देखना है कि नहीं। अब ऐसे ही वो बोलते हैं कि 45 ऐसी भी कंडीशन है जिसमें आप वमन बिल्कुल मत कीजिए। जैसे व्यक्ति बहुत ज़्यादा कमज़ोर है, बहुत ज़्यादा वायु बढ़ा हुआ है, बहुत ज़्यादा थका हुआ है, जिसके शरीर का बल ही नहीं है, जिसको उल्टी ही नहीं होती है, या जिसका वायु के कारण हार्ट बहुत कमज़ोर हो गया है, जो बहुत ज़्यादा डरता है, बहुत ज़्यादा छोटा है, बहुत बूढ़ा है, ऐसे करके बहुत सारी कंडीशन उन्होंने बोली है आयुर्वेद में कि भाई इन इन कंडीशंस में आपको वमन नहीं करना है। ओके, तो आयुर्वेद में जो वमन प्रक्रिया होती है उसके लिए पहले डिसाइड किया जाता है कि किसी भी व्यक्ति को वो वमन के योग्य है कि नहीं। अब पानी पी के उल्टी में तो कोई भी फ्री है कि ठीक है आपको घर पे एसिडिटी हुई, आप पानी पियो, उंगली डालो, निकाल दो। ये प्रक्रिया आयुर्वेद में नहीं है। आयुर्वेद में पहले डिसाइड किया जाता है कि किसी के शरीर के लिए वो चीज़ करना अच्छा भी है या नहीं। फिर सेकेंड चीज़ जो वमन में करते हैं और पानी पी के उल्टी करने में नहीं होता है वो है पूर्व कर्म। पूर्व कर्म मतलब उस शरीर को तैयार किया जाता है। ऐसा नहीं ओके ओके एसिडिटी है चलो आज आ जाओ, मस्त गले में उंगली डालो निकाल दो। हम आयुर्वेद में ऐसे नहीं करते। हम आयुर्वेद में क्या करते हैं, सपोज किसी को चर्म रोग है, स्किन डिसऑर्डर है, पिंपल्स हुए हैं, डैंड्रफ हुआ है और उसको एसिडिटी भी बहुत होती है, तो हम क्या करेंगे, उसे 7 से 10 दिन या 15 दिन रुक्षण करेंगे, दीपन पाचन रुक्षण। दीपन पाचन रुक्षण अर्थात कि उसको ऐसी औषधियाँ देंगे जिससे उसके शरीर में थोड़ा सा ड्राइनेस हो और उसका जो शरीर है वो रेडी हो सके, उसकी अग्नि थोड़ी बढ़ाएंगे। क्यों बढ़ाएंगे? क्योंकि वमन करने से पहले हम उसे घी पिलाएंगे या औषधि पिलाएंगे। तो दीपन पाचन रुक्षण करते हैं, वो करने के बाद उनको घी देते हैं। कितने दिन? तो 3 से 5 दिन, 7 दिन, डिपेंड करता है कंडीशन पे। नॉर्मली 5 दिन तक घी देते हैं और इस घी की मात्रा भी बढ़ती जाती है। जैसे पहले दिन 30 एम एल, फिर 60 एम एल, फिर 90, फिर 120, पचास, जिनकी बॉडी बहुत ड्राई है तो पचास एम एल, सौ एम एल, एक सौ पचास, दो, दो सौ, दो सौ पचास, ऐसे करके धीरे धीरे उस घी की मात्रा रोज उस पेशेंट को पीने देते हैं। इसमें कुछ पेशेंट्स को डाउट होता है कि अच्छा आप घी पिला रहे हो तो उस दिन में कुछ खाना ही नहीं है। ऐसा नहीं होता है। आप सुबह घी पीते हो और दोपहर या शाम को जब आपको भूख लगती है तो आपके कंडीशन के हिसाब से दाल चावल या पतला खिचड़ी या ज्वार बाजरे की रोटी इस तरह से प्रिस्क्राइब करते हैं। ओके, पूर्व कर्म। फिर प्रधान कर्म, तो पाँच दिन घी पिलाने के बाद छठे दिन उस पेशेंट की मालिश की जाती है, स्टीम दिया जाता है और उसको पूरे दिन हम कफ बढ़ाने वाले आइटम खिलाते हैं। आप बोलोगे कफ की बीमारी है उसके लिए ही वमन करने वाला है और कफ वाले आइटम खिला रहे हो, जैसे कि उड़द खिलाएंगे, दही खिलाएंगे। अभी जिन सीए का हमने दो दिन पहले बाल्टी भर के वमन करवाया था तो उनको तो लस्सी पिलाई थी हमने और रात में दही चावल खिलाया था। क्यों ये सब खिलाते हैं? क्योंकि जो भी बॉडी में कफ है उसका उत्क्लेश हो सके, मतलब वो एकदम बड़ी मात्रा में बढ़ सके। और नेक्स्ट डे सुबह पाँच बजे उनको बुला के हम मालिश करते हैं, जिसका भी वमन है, एक घंटे मालिश करते हैं, स्टीम देते हैं और फिर छः से साढ़े छः के बीच में औषधि पिला पिला के उनको वमन कराया जाता है। पानी पी के उल्टी करने में लोग ऐसे कुछ नहीं करते, उनको जब टाइम मिला पानी पिया, उंगली डाला, उल्टी कर दिया। आयुर्वेद का वमन और इसमें देखिए इतना ज़्यादा अंतर है। फिर उल्टी कराते समय भी हम उनको ये देखते हैं कि कितना काढ़ा पिलाना है, कौन सा काढ़ा पिलाना है। और उल्टी करने की भी तीन आयुर्वेद में टाइप बोले हैं। एक है कि अच्छे से किया ही नहीं, बहुत कम किया, मतलब जितना क्लीनिंग करना था उतना क्लीनिंग नहीं किया, हीन कम मात्रा में कर दिया, ठीक। फिर दूसरा गलती हो सकती है बहुत ज़्यादा कर दिया, जिसको उपद्रव बोलते हैं। तो अगर ठीक से क्लीनिंग नहीं किया तो ऐसे पेशेंट को खुजली हो सकती है, फीवर हो सकता है, उसके बॉडी के दोष नहीं निकलेंगे, ठीक। बहुत ज़्यादा कर दिया तो उसको हार्ट की तकलीफ हो सकती है, खून निकल सकता है, बहुत ज़्यादा दुबला पतला हो सकता है। तो ये सारे मेजरमेंट वमन कराते समय किए जाते हैं और वो भी सुबह छः बजे के आसपास ही ये प्रक्रिया की जाती है। इस वमन के होने के बाद फिर आता है पश्चात कर्म। पश्चात कर्म मतलब वमन हो गया, उल्टी हो गई। अब उस पेशेंट को फिर हम सिगरेट पीने को, सिगरेट मतलब आयुर्वेदिक जो औषधियों की एक धूमपान जिसको बोलते हैं वो होता है, वो पीने देते हैं, कुल्ला करने देते हैं और पाँच दिन उनको स्ट्रिक्ट डाइट पे रखते हैं कि भाई मूंग का पानी ही पीना है, इतनी मूंग में इतना पानी डाल के बस इतना सा ही पीना है, चावल का पानी, पतला मूंग का खिचड़ी, ऐसे ऐसे करके उनकी अग्नि बढ़ाते हैं। तो ये पूरा जो वमन है आयुर्वेद का वो बारह दिन का टाइम खाता है, ठीक। इसमें दस, इसमें से दो दिन क्लिनिक के होते हैं, बाकी दस दिन ऑलमोस्ट पेशेंट को घर पे करने रहते हैं। तो इतना सारा काम किया जाता है वमन करने के लिए। पानी पी के उल्टी करने में ना कोई आपकी नाड़ी देख रहा है, ना कोई आपको चेक कर रहा है, ना उसका कोई टाइम फिक्स है, ना उसकी कोई मात्रा फिक्स है, बस पानी पी लो, गले में उंगली डाल के निकाल दो। ये वो क्या एक बराबर शोधन हो गया? आंसर है नहीं।
हम वमन में क्या करते हैं या वमन क्यों करते हैं? सपोज किसी को डिप्रेशन है, डैंड्रफ है, साइनस है या चर्म रोग है, ओके। अब उसको सपोज कि यहाँ पे सोराइसिस है या पूरे पैर में पाल्मो प्लांटर सोराइसिस समझ लो कि मान लो हाथ में भी सोराइसिस हुआ है, पैर में भी हुआ है, तो हम उसको ये सब क्यों करा रहे हैं, घी भी पिलाना? क्योंकि सारे के सारे दोषों को हम खींच के पेट में लाते हैं। पेट में लाने के बाद फिर हम उनको स्टीम देकर और फिर मालिश करके उन दोषों को हिलाते हैं। तो पहला स्टेज हमारा क्या है, जो भी दोष वात पित्त कफ बिगड़ के सिस्टम में गए हैं उसको खींच के पेट में लाना, पेट में लाने के बाद फिर उनको ढीला करना और फिर उनको प्रॉपरली निकालना, उतना ही निकालना जिससे कि वो पेशेंट में थकान, कमजोरी, वीकनेस ना आए, ठीक। तो इतना सारा मेहनत, इतना सारा काम, एफर्ट वमन के लिए लगता है। चार चार पाँच पाँच लोगों की टीम लगती है वमन चिकित्सा में, आयुर्वेद का जो पंचकर्म है। पानी पी के उल्टी करने में आपको कुछ नहीं, आप घर पे लो, नमक वाला पानी लो, डाला, निकाल दिया। ऐसे बहुत से पेशेंट हैं भी। अब कल ही एक पेशेंट आए थे जिन्होंने बोला कि रोज़ मुझे भूख ही नहीं लगती तो मैं पानी पीता हूँ, गले में उंगली डाल के उल्टी कर देता हूँ तो मुझे थोड़ा अच्छा लगता है। तो जितनी क्लीनिंग वमन के टाइम पे की जा रही है, क्या उतना पानी पी के उल्टी करने पे होती है? उसका आंसर है नहीं, नहीं होती। इसलिए पानी पी के उल्टी करना और वमन कर्म, इसका उतना ही अंतर हो सकता है जितना कि प्योर सोना और पीतल में। दोनों दिखने में एकदम कलर एक जैसा हो सकता है, बट उनकी क्वालिटीज़ बहुत ज़्यादा डिफरेंस है। तो वमन कर्म और पानी पी के वो दिखने में करने में चाहे भले सेम लगता हो, उसके करने मतलब किसे करना है किसे नहीं करना, उसके लिए तैयारी करना, फिर प्रॉपर करा के और फिर वो प्रक्रिया करने में 12 दिन का टाइम, उतना एफर्ट, एनर्जी लगता है। इसलिए वमन कर्म के जो रिजल्ट्स दिखते हैं कि कोई भी पेशेंट श्वास का पेशेंट है, स्किन का पेशेंट है, ब्रेन का पेशेंट है, वो पानी पी के उल्टी वाले में नहीं दिखता। अब पानी पी के उल्टी वालों को देखिए, उनको बार बार वो चीज़ रिपीट करनी पड़ती है। वमन में ऐसा नहीं है कि आप एक बार वमन कर दो तो अच्छा खासा एक एक साल तक आराम रहता है। कुछ कंडीशंस में हमें रिपीटेड वमन करने पड़ते हैं, जैसे कि किसी को बहुत ही क्रॉनिक सोराइसिस है, बहुत पुराना चर्म रोग है, बहुत ही ज़्यादा कफ बॉडी में इकट्ठा है, तो ऐसे लोगों को तीन महीने में या दो महीने में हम फिर वमन रिपीट करा दें। But most of the cases एक बार वमन प्रॉपर करके फिर एक साल तक ऐसे लोगों को कफ रिलेटेड कोई भी तकलीफ या व्याधि नहीं होती है। तो ये है अंतर पानी पी के उल्टी करने में और प्रॉपर वमन कर्म करने में, ठीक। ये वमन कर्म आप कहाँ करा सकते हैं? तो आपके यहाँ पे जो भी आयुर्वेदिक सेंटर होगा, आयुर्वेदिक हॉस्पिटल होगा, आयुर्वेदिक पंचकर्म क्लिनिक होगा, या आयुर्वेद के जो हॉस्पिटल्स होते हैं, कई सारे गवर्नमेंट प्राइवेट हॉस्पिटल संस्थाएं होती हैं, चैरिटेबल ट्रस्ट होती है, उन सारी जगह पे आप खुद से होकर मत जाइए कि मुझे वमन ही करना है। उन वैद्य को, उन डॉक्टर को चेक करने दो और चेक करके, जैसे मैंने शुरू में बोला था, 45 कंडीशंस हैं जिसमें वमन करना बहुत अच्छी है और पैंतालीस फोर्टी फाइव ऐसी भी कंडीशन है जिसमें वमन बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। So let the doctor decide, doctor को देखने दीजिए, इसके बाद वो डिसाइड करेंगे कि आपकी बॉडी वमन के लायक है या नहीं है।
और कब से कैसे करना है उसमें पूरा उसके लिए मास्टरी लगती है, वो काम वो वैद्य आपको करके देंगे। बट वमन की जो रिजल्ट मिलते हैं वो अल्टीमेट मिलते हैं, चाहे वो किसी को भूख ना लगने की तकलीफ़ हो, खाना हजम होने की ना हो, स्किन की, साइनस की, एसिडिटी की, ये सारी तकलीफ़ें जो रिजल्ट वमन से मिलता है वो बाकी कोई भी चीज़ से उतना फास्ट देखने नहीं मिलता। तो उम्मीद है आपको समझ में आया होगा। बहुत सारे लोग कंफ्यूज होते हैं कि पानी पी के उल्टी करने को ही आप वमन बोल रहे हो, तो इतना ज़्यादा डिफरेंस आयुर्वेद में बोला गया है। ऐसे और बाकी किस तरह के आपके डाउट्स है पंचकर्मों को लेके या आयुर्वेद को लेके, आप कमेंट करके हमें बता सकते हैं। तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें।